नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ज्ञान कामना पर। तो दोस्तों, PM YASASVI Scholarship 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म कैसे भरा जाता है उसके बारे में स्टेप बाय स्टेप जानकारी इस वीडियो में मैं आपको देने वाला हूं, यानी फॉर्म भरकर आपको दिखाने वाला हूं। अगर आपको भी आवेदन फॉर्म भरना है तो इस वीडियो के साथ वो आप बने रहे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, आवेदन फॉर्म भरने से पहले एक जानकारी आपको देना चाहूंगा। देखिए, इस वीडियो में मैं केवल आपको फॉर्म भरने की प्रोसेस के बारे में जानकारी है वो देने वाला हूं। यदि आपको PM YASASVI Scholarship 2023 के नियम, शर्तें, पात्रता, दस्तावेज के बारे में यदि आपको जानना है तो इसके लिए आप हमारे दूसरे चैनल पे विजिट कर सकते हो जिसका नाम है राज स्कूल हेल्प या फिर राजगुरुजी। तो देखिए, आपके सामने हमारा इस प्रकार का ये वीडियो आ जाएगा। इस वीडियो में हमने टोटल जानकारी है वो दी है। वैसे भी इस वीडियो का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है वो मिल जाएगा। चलिए आवेदन फॉर्म भरना शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करना पड़ेगा जिसका जो यूआरएल है या फिर जो लिंक है वो है W W dot N T A dot A C dot in और ये है नेशनल टेस्टिंग एजेंसी की वेबसाइट। फॉर्म इसी वेबसाइट के जरिए है वो भरे जा रहे हैं। लेकिन दोस्तों, आपको बताना चाहूंगा ये इनकी मुख्य वेबसाइट है, लेकिन आवेदन फॉर्म भरने की जो वेबसाइट है वो दूसरी है जिसका जो यूआरएल है वो है Y E T dot N T A dot A C dot in. इस वेबसाइट पे आपको विजिट करना है। इनके ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको यहाँ पे डायरेक्ट लिंक है वो देखने को नहीं मिलेगा। यदि डायरेक्ट लिंक पे या डायरेक्ट साइट पे विजिट करने में आपको किसी प्रकार की कोई समस्या आ रही है तो इसके लिए आप हमारी वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं और हमारी वेबसाइट का नाम है W W dot Rajguruji dot com. क्योंकि आपकी सुविधा के लिए हमने हमारी वेबसाइट पे डायरेक्ट लिंक है वो प्रोवाइड करवा दिए हैं। करना क्या है, जब आप हमारी वेबसाइट के होम पेज पे आओगे तो यहाँ पे देखिए आपको स्कॉलरशिप का एक मेनू है, लिंक दिखाई देगा या साइड में भी आपको दिख जाएगा। नया पेज ओपन होगा, थोड़ा सा आपको यहाँ पे नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पे देखिए आपको एक नया सेक्शन है वो मिल जाता है जहाँ पे रजिस्ट्रेशन लॉगिन को लेके है सारे डायरेक्ट लिंक आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे इस स्कीम के बारे में टोटल जानकारी दी गई है। अगर आप देखना चाहते हो तो देखिए इस प्रकार से आराम से आप पढ़ भी सकते हो। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चाहे तो आप इस लिंक की मदद से आओ या फिर डायरेक्टली ऑफिशियल वेबसाइट पे आओ। अब जैसे इस वेबसाइट पे आते हो तो इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे दिखाई देता है। तो सबसे पहले यहाँ पे कैंडिडेट को है रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। तो इसके लिए यहाँ पे देखिए आपको लिंक मिल जाता है, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। इस तरह से एक नया पेज ओपन होता है और यहाँ पर आने के बाद आपको लास्ट में आना है। इनके कुछ इंस्ट्रक्शन है, आराम से आपको पढ़ लेना अगर आप पढ़ना चाहते हो, अन्यथा लास्ट में आपको यहाँ पे ये चेक बॉक्स दिखाई देगा, इस पर आपको यहाँ पे टिक लगाना है। उसके बाद क्लिक here to proceed वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो इस तरह से रजिस्ट्रेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। अब इस फॉर्म में देखिए सबसे पहले पूछा गया अप्लाई फॉर, आप कौन सी क्लास के लिए फॉर्म भरने जा रहे हो, नाइन्थ या इलेवेंथ, जो भी आप पे लागू है सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आगे यहाँ पे जो स्टूडेंट है उसका नाम आपको लिखना है, जैसा कि उसके आधार कार्ड में जिस प्रकार से स्पेलिंग है उसी प्रकार से आपको यहाँ पे लिखना है।
आगे मेल आईडी और मोबाइल नंबर आपको लिखना है और यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, जिन कॉलम में यहाँ पे देखिए रेड स्टार मार्क यहाँ पे लगा हुआ है, इसका मतलब ये है कि इन कॉलम में आपको जो इन्फॉर्मेशन है वो भरना कंपलसरी होगा। इसके बाद आगे यहाँ पे स्टूडेंट की जो डीओबी है वो आपको यहाँ पे फिल करना है और इसके बाद यहाँ पे देखिए एक नया पासवर्ड आपको जनरेट करना है। और जब भी आप यहाँ पे देखिए पासवर्ड जनरेट करो तो कम से कम उसमें आठ करेक्टर होने चाहिए और यहाँ पे कैपिटल है, स्मॉल लेटर है, डिजिट है, स्पेशल करेक्टर है, इनको आपको यूज करते हुए अपना पासवर्ड जनरेट करना है। सेम का सेम वही पासवर्ड है आपको नीचे भी लिखना है। इसके बाद यहाँ पे एक सिक्योरिटी क्वेश्चन है वो आपसे पूछा जा रहा है। इनमें से कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन है आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है, उसका आंसर दीजिएगा, क्योंकि बाय the मान लीजिए भविष्य में यदि आप पासवर्ड भूल जाते हो तो ये आपको याद रखना है, इस आधार पे अपना पासवर्ड वो रिकवर कर सकते हो। इसके बाद यहाँ पे देखिए कैप्चा दी गई है, इस बॉक्स में आपको डालना है। फिर आपको सबमिट एंड सेंड ओटीपी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको येस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद देखिए इस तरह का नोटिफिकेशन आपको दिखाई देगा कि आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो गया। ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आई है, वो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है। ओटीपी डालने के बाद आपको वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो ऐसे में देखिए आपकी जो ओटीपी है वो वेरीफाई हो जाएगी। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर भी आपको ओटीपी है वो यहाँ पे शो हो रही है, आप ये ओटीपी है वो लगा सकते हो। अब यहाँ पे देखिए ओटीपी वेरीफाई होने के बाद इस तरह से आपका जो रजिस्ट्रेशन है वो सक्सेसफुली हो गया। आपकी जो रजिस्ट्रेशन आईडी है वो आपकी मेल आईडी पे है वो भी चली गई, ठीक है। इसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब इसके बाद दोस्तों आपके जो एप्लीकेशन नंबर है आपको यहाँ पे डालना है। हम वापस यहाँ पे देखिए लॉगिन पेज पे है वो आ चुके हैं, तो यहाँ पे आपको एप्लीकेशन नंबर डालना है और जो आपने पासवर्ड लगाया था वो पासवर्ड आपको यहाँ पे डालना है। चलिए मैंने यहाँ पे पासवर्ड लगा दिया, फिर नीचे नंबर दिए गए हैं वो नंबर भी आपको यहाँ पे वो लगा देना। लॉगिन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद इस तरह से आप अपनी आईडी के अंदर लॉगिन हो जाओगे। कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको यहाँ पे दिखाई देगा। अब यहाँ पे आपके सामने दो ऑप्शन है। पहला ऑप्शन है रजिस्ट्रेशन का, जो कि कंप्लीट हो चुका है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है एप्लीकेशन फॉर्म का, जो कि अभी तक इनकम्प्लीट है, इसे आपको कंप्लीट करना पड़ेगा। और कंप्लीट करने के लिए नीचे आपको कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद इस तरह से फॉर्म ओपन हो जाता है। अब इस फॉर्म की कई स्टेप हैं, आप लेफ्ट साइड में है वो यहाँ पे है वो देख सकते हैं। सभी स्टेप को आपको कंप्लीट करना है। सबसे पहली स्टेप है पर्सनल डिटेल। तो पर्सनल डिटेल के अंदर यहाँ पे देखिए कैंडिडेट का नाम ऑटोमेटिक आ गया है, डीओबी ऑटोमेटिक आ गई है, क्योंकि रजिस्ट्रेशन के समय हमने इसको है वो ऐड किया था, इसलिए यहाँ पे ऑटोमेटिक आ गई। इसके बाद आगे यहाँ पे फादर नाम है वो आपको यहाँ पे डालना है, तो चलिए मैं यहाँ पे फादर नाम डाल देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए मदर नेम है, आपको यहाँ पे डालना है।
और उसके बाद यहाँ से जो जेंडर है आपको सिलेक्ट कर लेना है, मेल फीमेल जो भी आप पे लागू होता है। नेशनलिटी आपको यहाँ पे इंडियन है वो सिलेक्ट करनी है। इसके बाद यहाँ पे ये चेक बॉक्स है, इस पर आपको टिक लगाना है। इसके बाद आगे यहाँ पे आइडेंटिटी का टाइप है जो कि आधार कार्ड है, इसको आपको सिलेक्ट करना है। यहाँ पे आपके आधार नंबर है वो आपको डालने हैं। इसके बाद यहाँ पे आपका मूल राज्य है उसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट है वो कर लेना है। और उसके बाद यहाँ पे आपकी जो भी कैटेगरी है जो आप पे लागू होती है सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए अगर आप डिसेबिलिटी से हैं तो आपको येस करना है, अन्यथा आपको यहाँ पे नो करना है। इसके बाद यहाँ पे ये कैप्चा दी गई है, इस बॉक्स में आपको ये कैप्चा है वो डाल देनी है। इसके बाद आगे यहाँ पे I agree का ये चेक बॉक्स है, इस पर आपको यहाँ पे टिक लगाना है। उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद ओके पे आपको क्लिक करना है। तो ये स्टेप आपकी कंप्लीट हो गई। स्टेप नंबर यहाँ पे टू आ चुकी है। इसके बाद यहाँ पे आपका जो प्रेजेंट एड्रेस है वो डालना है। यहाँ पे आपका जो कंप्लीट एड्रेस है, विलेज का नाम है, आपकी जो तहसील है वो आपको यहाँ पे लिखना है। इसके बाद आपका जो भी यहाँ पे स्टेट है वो स्टेट यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट है यहाँ से सिलेक्ट है वो कर लीजिएगा। तो चलिए मैं यहाँ पे ये डिस्ट्रिक्ट है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद जो भी आपका पिन कोड नंबर है यहाँ पे डाल दीजिएगा। और इसके बाद यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस आता है। अब यदि आपका यहाँ पे प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस दोनों सेम है तो यहाँ पे आपको टिक लगाना है, तो ऊपर वाला एड्रेस है नीचे ऑटोमेटिक है वो आ जाएगा। इसके बाद यहाँ पे आपके मोबाइल नंबर आ रहे हैं। फिर ये जो कैप्चा दी गई इस बॉक्स में आपको यहाँ पे डाल देना है। तो चलिए मैं यहाँ पे इनको डाल देता हूँ। उसके बाद इस चेक बॉक्स पे आपको टिक लगाना है। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है। तो ये स्टेप भी आपकी कंप्लीट होगी। अगली स्टेप आ गई जहाँ पे आपको अपने एग्जाम डिटेल के बारे में जानकारी देनी। अब यहाँ पे सबसे पहले ये चेक बॉक्स दे रखा है, इस पे आपको यहाँ पे टिक लगाना है। उसके बाद यहाँ से आपका जो भी मीडियम है वो सिलेक्ट कर लेना है, यानी जो एग्जाम होगा उस एग्जाम के दौरान आपको जो पेपर है वो कौन सी भाषा में देना है, हिंदी और इंग्लिश है, आप अपनी आवश्यकता के अनुसार सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे जो एग्जाम सिटी है वो आपको सिलेक्ट करना है अपने स्टेट के अनुसार। तो सबसे पहले स्टेट है आपका वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे जो सिटी है वो सिलेक्ट कर लेना है, जो भी आपके नजदीक सिटी पड़ती है या शहर पड़ता है उसको सिलेक्ट कर लीजिएगा। ये तो यहाँ पे देखिए फर्स्ट एग्जाम सेंटर हो गया। अब यहाँ पे आपको दूसरी चॉइस फिल करनी है, तो फिर से आपको यहाँ पे जो भी स्टेट है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। और उसके बाद फिर से यहाँ पे जो एग्जाम सिटी है नजदीक है वो सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसी तरह से आपको यहाँ पे थर्ड चॉइस भरनी है, फोर्थ चॉइस भरनी है। इसके बाद ये जो कैप्चा दी गई है इस बॉक्स में आपको डालना है। और उसके बाद यहाँ पे देखिए ये जो बॉक्स है इस पर आपको टिक लगाना है और सेव एंड नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो ये स्टेप कंप्लीट होगी। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप आती है जहां पे आपको अपने एजुकेशन की जानकारी देनी है, अपने स्कूल के बारे में जानकारी देनी है। तो यहाँ पे देखिए आपको अपने जो लास्ट क्लास आपने पास कर रखी है उसका नाम आपको दिखाई देगा। ये फॉर्म कक्षा ग्यारहवीं के लिए अपन भर रहे हैं तो इसलिए यहाँ पे टेंथ है वो शो हो रही है। यदि आप नाइन्थ के लिए भर रहे हैं तो कक्षा एट्थ आपको यहाँ पे शो होगी।
इसके बाद प्रेजेंट टाइम में आप जिस क्लास में पढ़ रहे हैं वो स्कूल कौन से स्टेट की है, वो स्टेट यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद वो डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट करना है जिस डिस्ट्रिक्ट में आपकी स्कूल है। यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देखिए काफी सारी स्कूल की लिस्ट है, आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। अब आप जिस भी स्कूल में यहाँ पे पढ़ रहे हो उसको यहाँ पे है वो सिलेक्ट कर लेना। अब दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि जिस स्कूल में आप पढ़ रहे हो उसका नाम आपको यहाँ पे नहीं दिखाई दे रहा है, तो इसका मतलब यही है कि वो स्कूल है इस पोर्टल पे वो दर्ज नहीं है। आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगा, देखिए यहाँ पर केवल उन्हीं स्कूलों की लिस्ट है वो दी गई है जिसके अंदर आप यहाँ पे एडमिशन है वो ले सकते हो। तो ऐसे में यदि आपका स्कूल का नाम यहाँ पे शो नहीं हो रहा है तो आप उस स्कूल के लिए आप आवेदन है वो नहीं भर सकते। तो आप अपनी आवश्यकता के अनुसार है स्कूल का नाम है यहाँ से सर्च कर लीजिएगा। तो मैंने ये स्कूल है वो सिलेक्ट कर ली। इसके बाद यहाँ पे आपकी जो लास्ट क्लास का जो परसेंटेज है वो आपको यहाँ पे लिख देना है। तो मैंने ये परसेंटेज है यहाँ पे वो लिख दिया, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे फिलहाल जिस क्लास में आप पढ़ रहे हो उसका मीडियम कौन सा है, हिंदी इंग्लिश जो भी है आप पे लागू होता है, यहाँ से सिलेक्ट वो कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे ये कोड है आपको यहाँ पे डाल देना है। कोड डालने के बाद यहाँ पे लास्ट के अंदर आपको बॉक्स पे टिक लगाना है और सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो आपकी ये स्टेप है वो कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद आपको ओके पे क्लिक करना है, आपकी ये स्टेप कंप्लीट हो जाएगी और नेक्स्ट स्टेप आ जाएगी। यहाँ पे आपको अदर डिटेल भरनी है और अदर डिटेल के अंदर आपके पेरेंट्स की जानकारी यहाँ पे आपसे मांगी गई है। तो सबसे पहले यहाँ पे आपके पेरेंट्स की जो एजुकेशन है वो आपको सिलेक्ट करनी है, यानी आपके माता पिता वो कहाँ तक पढ़े हुए हैं, पोस्ट ग्रेजुएट, ग्रेजुएट या फिर स्कूल लेवल तक 10वीं 12वीं तक पढ़े हुए हैं, जो भी आप पे लागू होता है सिलेक्ट कर लीजिएगा। इसके बाद आपके माता पिता का ऑक्यूपेशन क्या है, यानी वो क्या कार्य कर रहे हैं, तो आप अपने आवश्यकता के अनुसार यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद उनकी जो एनुअल इनकम है वो कितनी है, तो यहाँ पे बाय डिफॉल्ट ये ही इसे आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे जो कैंडिडेट है या स्टूडेंट है उसके कितने भाई हैं, तो यहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे बॉक्स है, इस पे आपको टिक लगाना है। और इसके बाद यहाँ पे कैंडिडेट की या स्टूडेंट की कितनी बहनें हैं उनकी संख्या आपको यहाँ पे सिलेक्ट है वो कर लेनी है, ठीक है। इसके बाद यदि आपने कोई दूसरी स्कॉलरशिप प्राप्त की है तो यहाँ पे ये नो में जवाब है वो दे दीजिएगा। इसके बाद ये जो कैप्चा दी गई है इस बॉक्स में आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको इस बॉक्स में टिक लगाना है और सेव एंड नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है, तो आपकी ये स्टेप कंप्लीट हो जाएगी। ओके पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप आ चुकी है और नेक्स्ट स्टेप के अंदर आपको यहाँ पे अपने कुछ डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करने पड़ेंगे। जैसा कि आप यहाँ स्क्रीन पे देख रहे हो, तो स्टूडेंट की फोटो है, सिग्नेचर है, इनकम सर्टिफिकेट है, कास्ट सर्टिफिकेट है और आधार है, वो आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। ध्यान रखना, जैसे मान लीजिए ये डॉक्यूमेंट आप अपलोड करते हो तो इनकी साइज का आपको खास तौर पे ध्यान रखना है। यदि साइज कम होगी या फिर ज्यादा होगी तो आप ये डॉक्यूमेंट है वो अपलोड है वो नहीं कर पाओगे। और यहाँ पे डॉक्यूमेंट का जो फॉर्मेट है वो भी आप ध्यान से देख लीजिएगा। कुछ डॉक्यूमेंट आपको पीडीएफ में है वो अपलोड करने हैं और कुछ आपको यहाँ पे जेपीजी के अंदर है वो अपलोड करने हैं।
और डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए यहाँ पे देखिए आपको चॉइस फाइल का ऑप्शन मिल जाता है। तो सबसे पहले अपन यहाँ पे फोटो अपलोड कर लेते हैं। जैसे आप इस पे क्लिक करते हो और जहां भी आपका लोकेशन है उस लोकेशन से आपकी जो फोटो है यहाँ से है आप अपलोड है वो कर लीजिएगा। तो चलिए मैं इसको अपलोड कर लेता हूँ। उसके बाद ओके पे आपको क्लिक करना है। तो आप यहाँ पे देखोगे कि आपकी फोटो यहाँ पे आ चुकी है। इसी तरह से सिग्नेचर आपको यहाँ पे अपलोड करने हैं। तो जो भी सिग्नेचर है सेलेक्ट कर लीजिएगा, आपके सिग्नेचर है वो अपलोड हो जाएंगे। उसके बाद आपका जो इनकम सर्टिफिकेट है पीडीएफ फाइल में आपको अपलोड करना है और अपलोड करने के लिए चूज फाइल पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है और, और जहां पर भी आपका डॉक्यूमेंट है उसे अपलोड कर दीजिएगा। फिर आपको ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो देखिए जब डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाता है तो उसके आगे व्यू का ऑप्शन आपको नजर आ जाता है। इसी तरह से एक एक करके सभी डॉक्यूमेंट आपको यहाँ पे अपलोड करने हैं। जब सभी डॉक्यूमेंट अपलोड हो जाएंगे तो लास्ट में देखिए इस तरह से व्यू है आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ से क्लिक करके आप डॉक्यूमेंट को भी है देख सकते हैं। उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे आपको क्लिक करना है तो आपकी स्टेप कंप्लीट हो जाएगी। ओके वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। अब इसके बाद एक बार आपका जो आवेदन फॉर्म है उसका प्रीव्यू आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यानी जो जो डिटेल आप यहाँ पे भर के लेके आए हो वो सारी जानकारी आपको देखने को वो मिल जाएगी। अगर किसी प्रकार की कोई कमी रह गई है तो आपको फॉर्म फाइनल सबमिट नहीं करना है। इससे पहले उसी स्टेप पे आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करके है जो इन्फॉर्मेशन आपको गलत लग रही है उसको सही कर दीजिएगा, सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिएगा और उसके बाद वो स्टेप कंप्लीट हो जाएगी। लास्ट में इस तरह से आपको प्रीव्यू दिखाई देता है। अगर ये सही है तो यहाँ पे देखिए फाइनल सबमिट का ऑप्शन आपको नजर आ जाता है। इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए चेक लिस्ट वो दी गई। कहने का मतलब है यहाँ पे मेरे द्वारा जो भी जानकारी भरी गई है वो मैंने सही तरीके से देख ली है और बिल्कुल यहाँ पे सही है। तो इस तरह से सभी पे आपको यहाँ पे है वो टिक लगा देना है। इस तरह से चलिए मैं जल्दी से यहाँ पे टिक है वो लगा देता हूँ। एक एक करके आपको टिक लगाना पड़ेगा, ठीक है। और I agree वाले पे भी आपको लगाना पड़ेगा। उसके बाद आपको फाइनल सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप इस पे क्लिक करोगे तो आपका जो फॉर्म है वो फाइनल सबमिट हो जाएगा। फिर आपको लास्ट में ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। अब जैसे आप ओके पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखिए जो स्टेप पहले इनकम्प्लीट थी वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। अब आपका भरा हुआ जो आवेदन फॉर्म है यदि आपको इसको डाउनलोड करना है तो यहाँ पे देखिए डाउनलोड एप्लीकेशन फॉर्म का ऑप्शन आपको मिल जाता है। इस पे क्लिक कीजिएगा और वो डाउनलोड हो जाएगा। तो यहाँ पे एक बार मैं दिखा देता हूँ इस पर क्लिक करके। तो देखिए इस तरह से आपका भरा हुआ आवेदन फॉर्म आपको देखने को है वो मिल जाता है। तो आप इसे एक बार है भविष्य के लिए सुरक्षित है वो रख सकते हैं। इसको आपको सुरक्षित रखना है क्योंकि जब फाइनल मेरिट में आपका नंबर आ जाएगा तो उस वक्त इस भरे हुए आवेदन फॉर्म की आपको आवश्यकता वो पड़ने वाली। अब दोस्तों मान लीजिए आपने आवेदन फॉर्म है वो कंप्लीट कर दिया या फिर आवेदन फॉर्म है वो भरा नहीं जा रहा है, किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है, तो यहाँ पे देखिए कॉन्टेक्ट एस का ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ से उनसे आप है वो संपर्क कर सकते हो। या फिर किसी प्रकार की कोई टेक्निकल इश्यू आ रहा है आपके आवेदन फॉर्म में तो यहाँ पे देखिए आप टिकट है वो भी जनरेट कर सकते हो। क्योंकि यहाँ पे देखिए मैंने भी काफी यहाँ पे ट्राई किया है, तो यहाँ पे साइट पे फिलहाल एक टेक्निकल इशू चल रहा है जिस वजह से फॉर्म है वो कंप्लीट नहीं भरा जा रहा है। तो इसके लिए आपको बार बार है वो प्रयत्न करता रहना पड़ेगा।
और आपको मैं यहाँ पे बताना चाहूंगा, जब भी आप ये आवेदन फॉर्म भरो, यदि आप दिन के समय ये आवेदन फॉर्म भर रहे हो तो साइट यदि प्रॉपर वर्क नहीं कर रही है तो आप इसे रात के समय है वो भरने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि देखिए मैं भी काफी समय है इस पे वो स्पेंड कर चुका हूँ। और आप यहाँ पे देख सकते हो रात के ग्यारह बजे के लगभग है ये आवेदन फॉर्म मैंने यहाँ पे कंप्लीट किया है, क्योंकि शुरुआत में इस वेबसाइट के ऊपर कुछ टेक्निकल इश्यू है वो चल रहे थे, इस वजह से मैं ये आवेदन फॉर्म है वो कंप्लीट है वो नहीं भर सका। तो दोस्तों इस प्रकार से तो हम PM YASASVI Scholarship 2023 के लिए ऑनलाइन आवेदन फॉर्म भर सकते हैं, शायद आप समझ गए। अगर आवेदन फॉर्म भरते समय किसी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपकी पूरी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ वो शेयर कीजिएगा। और इस एग्जाम के बारे में और ज्यादा अधिक से आपको जानकारी लेनी है तो हमारी वेबसाइट पे विजिट कीजिएगा, ये आर्टिकल है वो पढ़ लीजिएगा। यहाँ पे देखिए इस आर्टिकल का आपको डायरेक्ट लिंक है वो मिल जाता है, यानी इस स्कॉलरशिप के बारे में जानकारी मिल जाती है। क्लिक कीजिएगा, टोटल जानकारी वो ले लीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स अगली एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।